सर्वपल्ली राधाकृष्णन एक परिचय। सर्वपल्ली राधाकृष्णन एक भारतीय दार्शनिक और राजनेता थे। उनका जन्म 5 सितंबर 1888 को हुआ था और 17 अप्रैल 1975 को छियासी वर्ष की उम्र में उनकी मृत्यु हो गई थी। सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति और भारत के दूसरे राष्ट्रपति थे। 13 मई उन्नीस सौ बावन से लेकर 12 मई उन्नीस सौ बासठ तक वे भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति के रूप में रहे और 13 मई उन्नीस सौ बासठ से 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ तक भारत के दूसरे राष्ट्रपति के रूप में कार्यरत रहे। पंडित मदन मोहन मालवीय के बाद डॉक्टर एस राधाकृष्णन उन्नीस सौ उनचालीस से 1948 तक बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के चौथे कुलपति रहे। अगर पेशे की बात करें तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन पेशे से राजनीतिज्ञ, प्रोफेसर, कुलपति, दार्शनिक और शिक्षक थे। अगर पुरस्कार की बात करें तो उन्नीस सौ चौवन में एस राधाकृष्णन को भारत रत्न से नवाजा गया और 1975 में टेम्पल्टन पुरस्कार से सम्मानित किया गया।